धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, पुरुशाद के मतलब से आप समझेंगे वो चार तरह के कर्म जो मनुश्य को जीवन में करने जाएं, अब इसके बाद आगे हमारी चार मुक्ती, यह चार मुक्ती होगी, मोक्ष को पाने के स्थिती, तो क्या होगी यह, सालोक्य, सामिप्य, सारुप्य और सायुजी, अभी भी हमारा स्वास्ति का दूरा है, अब इसके बाद आगे हमारी चार अंतकरण, यह अंतकरण क्या हैं, जो बुद्धी हमारा निर्ने करती है, यह चार अंतकरण हैं, मन, बुद्धी, एहंकार, और चित हमें लगेगा शैद ये पूरा हो गया स्वास्तिक, मगर अभी भी इसमें भक्ति के जो चार स्थम्भ हैं, वो बाकी है, भक्ति के चार स्थम्भ कौन से हमारे शद्धा, विश्वास, प्रेम और समर्पन, अब ये बना हमारा पूरा स्वास्तिक, जिस तरह से आप देख रहे हैं, मैंने जो स्वास्तिक बनाया, इसमें कोई भी लाइन को मैंने क्रॉस नहीं किया है, उपर से नीचे आए, और जब इस 16 इंद्रिया मिलती है, और जाके ब्रह्म पर मिलती है, जिस 16 इंद्रिया जामारी ब्रह्म स्थान पर जाके मिलती है, तो एक चिन बनता है, और वो सारी रेखाएं आपकी बाहर से अंदर की तरह आ रहे हैं यानि वो ब्रहमस्तान पर जाके मिल रहे हैं कोई भी एनरजी पॉस्टिव एनरजी जहां हमारी सेंटरलाइस्ट हो जाएगी तो उसका मुल्टिपल अफेक्ट मिलेगा हमें उसका अफेक्ट बहुत अच्छा मिलेग करा दोस्टिव प्राफ्ट बहुत यहां हमारी सेंटरलाजा कि भी एनरजी मिलेगे सेंटर कि आपकी एनरजी जहां होगी यदली थे एनरजी जहां हमें उसकाम जूनाजाएं झाहां हमारा आपकी पुछुश्त थार आपकी।